जन शिकायतों में लापरवाही बरतने पर Cmyogi सख्त नजर आ रहे हैं। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, चौबीस जिलों के अफसरों पर कार्रवाई की तलवार लटकी हुई है। जन शिकायतों में लापरवाही बरतने वाले अफसर नापे जाएंगे। लखनऊ के पुलिस अफसरों की कार्यप्रणाली पर कई सवाल उठ रहे हैं। सोलह जिलों में आई जी आर एस नोडल अफसरों पर कार्रवाई होगी। Cmyogi के गृह विभाग के प्रमुख सचिव को पत्र लिखा। आई जी आर एस पोर्टल पर आवेदकों के मोबाइल नंबर फीड नहीं किए गए। जन शिकायतों की समीक्षा में घोर लापरवाही पकड़ी गई है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जन शिकायतों में लापरवाही बरतने पर Cmyogi सख्त नजर आ रहे हैं। चौबीस जिलों के अफसरों पर कार्रवाई की तलवार लटकी हुई है। इस खबर पर हमारे संवाददाता रितेश हमसे जुड़ेंगे। रितेश, जन शिकायतों में लापरवाही बरतने पर Cmyogi सख्त नजर आ रहे हैं, क्या कुछ पूरी जानकारी है इसको लेकर?
जी मयूरी, मैं आपको बता दूं कि जब उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री yogiadityanath की सरकार बनी तो उसके बाद से मुख्यमंत्री जन सुनवाई पोर्टल का एक आगाज किया गया था। उसके बाद उसमें यह कहा गया था कि जो भी समस्याएं होंगी वो जनता उस पोर्टल पर दर्ज कराएगी आई जी आर एस के माध्यम से, और आई जी आर एस के माध्यम से जब वो सूचनाएं दर्ज होंगी तो उस पर तत्काल जो नोडल अफसर बैठते हैं वो उस पर कार्रवाई करेंगे।
जी
तो कहीं ना कहीं ये सराहनीय पहल रहा मुख्यमंत्री yogiadityanath की तरफ से कि जिस तरीका से, जिस तरीके का उन्होंने ये पोर्टल आई जी आर एस का बनवाया था जनता के हित के लिए कि जनता की बातों को सुना जाए, लेकिन कहीं ना कहीं उनके अधिकारी उनके मातहत उनके आदेशों को पलीता लगाते हुए बाज नहीं आए और जस के तस वो स्थिति बनी हुई है।
जी
अब चौबीस जिलों के अफसरों पर, जो नोडल अफसर हैं चौबीस जिले जिलों के, उन अफसरों पर ये तलवार लटकी हुई है।
जी
कारण सबसे बड़ा ये सामने निकल करके आ रहा है कि जन सुनवाई पोर्टल पर ठीक से आख्या नहीं लगाई जाती और ना ही मोबाइल नंबर दर्ज किए जाते। मैं आपको और एक चीज और स्पष्ट कर दूं कि सोलह जिलों के अधिकारी जो हैं नोडल अफसर, उन पर भी ये तलवार लटक रही है, उनकी नौकरी पर भी बनाई है।
जी
तो कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री अब इसको लेकर के सख्त हुए हैं। जिस तरीके से पुलिस की कार्यप्रणाली भी सामने घेरे में आती थी कहीं ना कहीं जन सुनवाई शिकायत को लेकर के, कि यदि कोई शिकायतकर्ता अगर शिकायत कर रहा है तो बिना उससे टेलीफोन पर वार्ता किए लोग आख्या लगा देते थे, जो भी अधिकारी अधीनस्थ होता था वो आख्या लगा देता था।
जी
आख्या उल्टी सीधी आख्या लगाने से कहीं ना कहीं नाखुश रहे जो शिकायतकर्ता, वो ग्राफ कहीं ना कहीं cmyogiadityanath तक पहुंचा है। उसके बाद से कड़ा रुख अपनाते हुए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कई जिलों के नोडल अफसरों पर कार्रवाई करने के लिए जांच के आदेश भी दिए हैं। प्रमुख सचिव गृह को भी ये पत्र लिख करके भेजा गया है। हमारे साथ कुछ शिकायतकर्ता भी मौजूद हैं, हम उनसे बात करना चाहेंगे और हम उनसे जानना चाहेंगे कि आखिर उन्होंने किस तरीके का आई जी आर एस किया था और क्या समस्या का हल हुआ और क्या नहीं हल हुआ।
जी
आगे क्या हुआ था मैटर पूरा बताइए।
मेरा नाम I S Mishra है, मैं सहारा स्टेट्स में रहता हूँ। हमने सहारा स्टेट्स के अंदर जहाँ करीब दो हज़ार मकान हैं, यहाँ पर नगर निगम कोई सुविधा नहीं देता है, जबकि यहाँ पर सौ प्रतिशत लोग हाउस टैक्स देते हैं। इसको लेकर के हम बार-बार नगर निगम को लिख रहे थे, नगर निगम हमारी बात नहीं सुन रहा था। उसके बाद हम लोग हाई कोर्ट गए, माननीय उच्च न्यायालय ने आदेश दिया कि आप यहाँ पर मूलभूत सुविधाएं उपलब्ध कराएंगे। ये आदेश दो हज़ार उन्नीस में आया था, जहां पर नगर निगम ने ये बात रखी थी कि ये लोग आ, ये जो एरिया है ये ट्रांसफर नहीं हुआ है अभी तक नगर निगम को, लेकिन हाई कोर्ट ने इनकी बात को नहीं माना था और कहा था मूलभूत सुविधाएं उपलब्ध कराएं। उसके बावजूद भी दो हज़ार उन्नीस से ये यहाँ पर किसी भी प्रकार की मूलभूत सुविधाएं उपलब्ध नहीं करा रहे हैं, जिसको लेकर के हमने माननीय मुख्यमंत्री जी को आई जी आर एस पर कई बार शिकायत की, लेकिन वो शिकायत नगर निगम जाती है और एक जूनियर लेवल का अधिकारी उस पर अपनी आख्या लगा देता है और आख्या लगा करके इतिश्री करता है। पिछले दिनों हमने लिखा था कि ये आख्या क्योंकि उच्च न्यायालय के आदेश का उल्लंघन है, इसलिए कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हो सकता है, इसलिए जिलाधिकारी महोदय या मंडलायुक्त इसके ऊपर आदेश दें। लेकिन बार बार लिखने के बावजूद ना तो ये आ, हमारी जो शिकायत है जिलाधिकारी तक पहुंचती है और ना ही मंडलायुक्त तक। लिहाजा हम सब परेशान हैं। आई जी आर एस जो पहले बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म था और जनता की शिकायत उस पर गंभीरता से सुनी जाती है, पूरी तरह से इन अधिकारियों ने ध्वस्त कर दिया है। मेरा कहना है कि जो भी शिकायत की जाती है उसकी आख्या डिपार्टमेंट हेड, खास करके आई ए एस या पी सी एस अधिकारी लेवल पर ही लगाए जाएं। नीचे के लोग जो आ, काम नहीं करना चाहते हैं या जिनके खिलाफ शिकायत की गई है, वो आख्या लगा करके अपनी जो जनता की समस्या है उस पर समाधान नहीं देते।
आपने आपने आई जी आर एस आपने आई जी आर एस किस पोर्टल पे किस विभाग को किया था?
हमने आई जी आर एस किया था, नगर आयुक्त को किया था पहले, उसके बाद हमने जिलाधिकारी को किया, फिर हमने जो है मंडल आयुक्त को किया।
वहां से क्या आपको
लेकिन वहां से घूम फिर करके वो नगर आयुक्त के पास जाता है, नगर आयुक्त के पास जाकर के वो नीचे जो आख्या लगाई जाती है उसमें जे ई लेवल का अधिकारी जो जूनियर इंजीनियर है वो आख्या लगा करके उसको खत्म कर देता है। हमारी कभी भी आख्या ना जिलाधिकारी के पास जाती है, ना नगर आयुक्त के पास जाती है, ना मंडल आयुक्त के पास जाती है।
तो कहीं ना कहीं इन लोगों का कहना है कि जिस तरीके से आई जी आर एस के माध्यम से ये शिकायत दर्ज कराते हैं, तो जो नीचे के अधिकारी हो तो बिना इनसे वार्ता किए, बिना मौके का मुआयना किए, बिना जानकारी के वो गलत आख्या, गलत रिपोर्ट लगा करके और प्रेषित कर देते हैं उच्च अधिकारियों को, और वो मामला ठंडे बस्ते में चला जाता है। तो इस तरीके से जन सुनवाई पोर्टल, मुख्यमंत्री का जो सपना था कि जन सुनवाई पोर्टल के माध्यम से उत्तर प्रदेश की जनता को लाभ मिल सकेगा, उनकी समस्याओं का निस्तारण हो सकेगा, वो कहीं ना कहीं ठंडे बस्ते में पड़ा है।
जी
कारण सबसे बड़ा मुख्यमंत्री yogiadityanath के जो मातहत है, जो उनके अधीनस्थ कर्मचारी हैं, उनकी कमियों की वजह से जनता को ये समस्याएं भुगतनी पड़ रही।
जी रितेश, cmyogi इस सब मामले को लेकर सख्त नजर आ रहे हैं क्योंकि प्रशासन की मंशा रही है कि अधिकारी काम करें, लोगों की समस्याएं सुने, लेकिन अफसर कहीं ना कहीं लापरवाही बरतते नजर आ रहे हैं। उसमें चौबीस जिलों के अफसर शामिल हैं जिन पर तलवार लटक रही है।
मयूर देखिए, साहब मैं बताऊं, मैंने अभी भी कहा कि अभी चौबीस जिले नहीं पचहत्तर जिले जो हैं, अभी सभी जिलों के अधिकारी, नोडल अधिकारी निकल के सामने आएंगे, क्योंकि ये बहुत बड़ा खेल है। अगर कायदे से इसकी जांच की जाएगी मुख्यमंत्री जन सुनवाई पोर्टल की, तो मैं आपको बता दूं कि कोई अधिकारी, कोई नोडल अधिकारी इसमें बचने वाला नहीं है और ना ही रियायत मुख्यमंत्री yogiadityanath देने वाले हैं। सबसे बड़ी खामियां मैं आपको बता दूं, जन सुनवाई पोर्टल इसलिए बहुत सरल माध्यम दिया गया था कि जनता को अपनी बात सर, सीधे सरकार तक पहुंचाने के लिए, जो सीधा सरोकार सरकार से होता है उस बात को पहुंचाने के लिए आई जी आर एस एक बड़ा माध्यम था।
जी
लेकिन उसको पलीता लगाने से, चाहे वो गृह विभाग हो, चाहे वो पुलिस विभाग हो, या नगर निगम हो, या विद्युत विभाग हो, या पी डब्ल्यू डी, कोई भी डिपार्टमेंट हो, उनके जो कर्मचारी हैं रटा रटाए उनके पास जवाब होता है और वो जवाब सीधे ऑनलाइन दर्ज कर दिया जाता है।
जी
उसके बाद कह दिया जाता है कि आपसे बात हुई, आपसे वार्ता हुई। तो सबसे बड़ी समस्या आ रही, हमारी कई लोगों से और बात हुई थी जिनका साफ तौर पर कहना है, जो शिकायत करता थे कि ना तो उनके जिनके पास आख्या के लिए जाती है रिपोर्ट, वो ना टेलीफोनिक वार्ता करते हैं और ना किसी प्रकार की सूचना देते हैं और आख्या लगा करके रिपोर्ट भेज देते हैं।
जी
तो कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री की जो ये कायाकल्प योजना थी जन सुनवाई पोर्टल, उसको उनके अधिकारी पूरी तरीके से पलीता लगा रहे हैं और उनकी किरकिरी कराने में बाज नहीं आ रहे हैं। या आने वाले चुनाव में जनता ने भी इस चीज को सीख लिया है कि अभी नगर निकायों का चुनाव होना है, उसके बाद भी और चुनाव होने हैं, तो ऐसे में अगर मुख्यमंत्री जन सुनवाई पोर्टल पर इस तरीके का कार्य होगा तो कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री yogiadityanath और भारतीय जनता पार्टी के लिए नुकसान साबित होगा।
जी जी धन्यवाद रितेश हमसे जुड़ने के लिए।
एक बार फिर से हमारे साथ रितेश श्रीवास्तव जुड़ चुके हैं, जिनके साथ कई लोग मौजूद हैं, जिनसे बात करेंगे। रितेश, आपके पीछे कई लोग नजर आ रहे हैं, आप उनसे बात करें।
जी मयूरी, मैं बता दूं कुछ लोग और हैं, वो अपनी समस्याओं को आई जी आर एस के माध्यम से जिन्होंने किया था वो भी कुछ कहना चाह रहे हैं कि आखिर क्या समस्या है, क्या हुई थी सर, कम शब्दों में बताइए।
मैं मेरा नाम उमा शंकर द्विवेदी, मैं सहारा स्टेट का निवासी हूँ। आई जी आर एस सिस्टम government ने बहुत अच्छा बनाया था, लेकिन इस, इस सिस्टम का जिस प्रकार के नीचे के अधिकारी दुरुपयोग कर रहे हैं, उससे जनता की समस्याओं का समाधान नहीं हो रहा है। बिजली विभाग की शिकायत के बारे में हम कहना चाहेंगे, हमने कम से कम एक शिकायत को दूर करने के लिए बारह बार आई जी एस पे डाला, तब जाके वो शिकायत दूर हुई। और जो भी शिकायत करते हैं उसकी अगर कंप्लेंट विस्तारित न होने की फीडबैक देते हैं, वो फीडबैक डी एम के यहाँ जाती है और डी एम के यहाँ से लिख करके आ जाता है कि शिकायत को हमें वहाँ अग्रसारित करने का अधिकार नहीं है, आप दोबारा फिर शिकायत करें। तो इस प्रकार शिकायत का निस्तारण नहीं होता है और सिस्टम का दुरुपयोग हो रहा है। दूसरी एक बात और कहना चाहूँगा कि मुख्यमंत्री कार्यालय से इस शिकायत का फॉलोअप होता है कि आप शिकायत से संतुष्ट हैं कि नहीं है। उसका हालत यह है कि वहाँ से घंटी आएगी, आप घंटी उठाएंगे तो वहाँ आवाज़ नहीं जाएगी और टेलीफोन रख देते हैं, दोबारा फिर घंटी आएगी एक सेकंड को और फिर फोन रख देते हैं वो। तो वहाँ के सिस्टम में सुधार होना चाहिए कि कायदे से उसकी बात सुने, बात बिना सुने ही फोन को काट देना और फोन बंद कर देना ये उचित नहीं है, उससे दुरुपयोग ही हो रहा है इस सिस्टम का। तो हम चाहते हैं कि इस पर ध्यान दिया जाए और इस सिस्टम में सुधार लाया जाए, क्योंकि जो भी शिकायत विस्तारित होती है वो कंसर्न ऑफिसर देखे उसको कि डिपार्टमेंट ने क्या लिखा है। डिपार्टमेंट जो भी लिख देता है वो शिकायत निस्तारित हो गई, बस। ये सिस्टम में कमी को दूर किया जाना चाहिए।
क्या कहना चाह रहे हैं आप?
मेरा नाम मोहित निगम है, मैं प्रोफेशन वाइज एडवोकेट हूँ और हम लोगों ने कई बार आई जी आर एस पे कंप्लेन करी हुई है, कई अपने क्लाइंट्स की करी हुई है, कई अपनी पर्सनल करी हुई है, विभिन्न विभागों में करी हुई है, नगर निगम में, बिजली विभाग में, पुलिस अधिकारियों में, सब जगह पे आलम यह है कि जिस प्रकार से ये एक विभाग बनाया गया था कि सुन, शिकायतों की सुनवाई होगी, हर विभाग ने अपना अपना एक छोटा छोटा विभाग बना लिया जहां पर भी ये कार्यक्रम चल रहा है कि इस तरीके की सुनवाइयों के लिए उन्होंने एक छोटा सा पोर्टल बनाकर जगह बना ली है। वहाँ के दो चार लोग हैं जो अपनी कुछ भी मनमानी रिपोर्ट लगा देते हैं, उसके बाद आप उसका फीडबैक देते रहिए।
जी, आपका क्या कहना है कि मतलब अधिकारी अपने मन से रिपोर्ट लगाते हैं?
अधिकारी नहीं, अधिकारियों के जो भी है, अधिकारियों के नीचे बैठे हुए लोग हर तरीके से, लेकिन किसी की भी किसी समस्या का कोई समाधान नहीं है।
जो विभाग नहीं।
हमेशा एक एम्बिगुअस रिपोर्ट लगाई जाती है।
अभी तक आपने कितने आई जी आर एस किए?
मैंने करीब सौ के ऊपर आई जी आर एस कराए हैं, करे हैं कराए हैं अपने क्लाइंट से किए हैं, लेकिन किसी में भी किसी को कोई संतुष्टि वाले कोई जवाब नहीं।
सौ आई जी आर एस में कोई एक भी आई जी आर एस का आपको अभी तक कोई उत्तर सही नहीं मिला।
उत्तर सबके आए हैं, लगातार उस पर हमने फीडबैक भी डाले हैं, उसके बाद उच्च अधिकारियों को भी कंप्लेन करी है, लेकिन कहीं से भी कोई बराबर से कहीं कोई ऐसा सेटिस्फैक्ट्री आंसर नहीं है।
आप क्या कहना चाहते हैं?
मैं अनुराग गुप्ता एडवोकेट सहारा स्टेट में रह रहा हूँ।
यहाँ पर नगर निगम कोई भी सुविधाएं नहीं देता है। हम लोग जो आई जी आर एस पे कंप्लेंट डालते हैं तो वहाँ से जो फीडबैक आता है, जूनियर अधिकारी ये लिख देते हैं कि आपकी कंप्लेंट सॉल्व हो गई। पहले मैसेज टेलीफोनिक आता था, टेलीफोन आते थे, अब वो भी आना बंद हो गया है। और आप जब भी अपनी कंप्लेंट को चेक करिए तो उसमें लिखा जाता है आपकी समस्या हल हो गई, जबकि वास्तव में कोई समस्या हल नहीं होती है। ऐसा हम भी देख रहे हैं और पूरे सहारा स्टेट में ये समस्या है। वर्तमान परिप्रेक्ष्य में मैं आपके चैनल के थ्रू सरकार को ये बताना चाह रहा हूँ, अगर नगर निगम या सारे विभाग इस तरह से कार्य करेंगे तो तानाशाही हो जाएगी और जनता परेशान हो जाएगी। इसकी वजह से इसका खामियाजा भाजपा सरकार को और यहाँ के जो भी पार्षद और विधायक हैं उनको आने वाले चुनाव में इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। और नगर निगम को भी चाहिए कि जो भी सुविधाएं हैं या जो भी विभाग हैं वो सारी सुविधाएं सही से दें।
सबसे बड़ी चीज़ कि फीडबैक जो लेते हैं
तो देखा मैम, अब यहाँ सबसे बड़ी चीज ये है कि ये लखनऊ के जानकीपुरम सहारा
उस पर कोई रिस्पॉन्स।
लापरवाही बरती है रितेश, जन शिकायतों को लेकर लापरवाही बरती गई है जिस पर cmyogi ने अब एक्शन लिया है, इस पर क्या कहेंगे लोग, उनसे थोड़ा बात करें।
स्टेट ये एरिया है। अभी मुख्यमंत्री yogiadityanath ने जन शिकायतों पर जो ढिलाई हो रही है उसको लेकर के मुख्यमंत्री ने निर्देश दिए हैं उन अधिकारियों पर कार्रवाई करने के लिए। उस पर क्या कहना चाहते हैं कि इसके चलते
हमारी योगी सरकार जो कार्यक्रम बनाती है और जो रूपरेखा तैयार करती है बहुत सुंदर है, लेकिन समस्या ये है कि जो विभाग के आला अधिकारी हैं वो भी उस पर कार्य करना चाह रहे हैं, लेकिन जमीनी स्तर पर जो सुपरवाइजर हैं या जो वर्कर हैं वो लोग समस्याओं पर ध्यान नहीं देते हैं। अगर सौ कंप्लेन आई तो एक दो तो शायद वो करते हो, बाकी नब्बे परसेंट कंप्लेन वो यह लिख कर पोर्टल पे छोड़ देते हैं कि आपकी समस्या हल हो गई और इस पे कार्रवाई हो गई, जबकि अगर आप ग्राउंड लेवल पर आकर देखें तो उस पर कोई कार्रवाई नहीं होती है। शायद दस परसेंट पे कार्रवाई होती है, नब्बे परसेंट पे निस्तारित लिख के छोड़ दिया जाता है।
मयूर, ये बड़ा सवाल है।
जी,
जिस तरीके से मुख्यमंत्री जन सुनवाई पोर्टल का आगाज मुख्यमंत्री yogiadityanath ने किया था, तो यहाँ पे साफ तौर पर शिकायतकर्ताओं का ये कहना है कि कार्रवाई होती है लेकिन जो उनके नीचे के मातहत होते हैं वो नब्बे प्रतिशत कागजों पर कार्रवाई पूरी कर देते हैं, वो मिलने तक नहीं आते हैं। कहीं ना कहीं इसका खामियाजा जनता भुगत रही, तो ये बड़ी बात है और ये बड़ा मामला है, इसकी जांच होनी चाहिए।
जी
जितने भी नोडल अधिकारी इसमें हैं जो संलिप्त है उन पर भी जांच होनी चाहिए और जांच होकर के बड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। हालांकि मुख्यमंत्री yogiadityanath ने इसका निर्देश दे दिया है और प्रमुख सचिव गृह को भी पत्र भेजा जा चुका है। अब कार्रवाई आगे होगी, अब देखना होगा कि जिस तरीके से मुख्यमंत्री के सपनों को एकदम चकनाचूर किया जा रहा है उस पर क्या कार्रवाई होती है और किस तरीके से जनता को अब राहत मिलने की।
जी धन्यवाद रितेश तमाम जानकारियों के लिए।
राजधानी लखनऊ में कोरोना को लेकर अलर्ट जारी हुआ है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। कोरोना की आशंका के बीच स्वास्थ्य विभाग ने जांच की फीस तय की है। लैब में आर टी पी सी आर जांच कराने के लिए सात सौ रुपए तय हुए हैं। जांच कराने के सात सौ रुपए से अधिक नहीं वसूले जा सकते। घर बैठे निजी लैब जांच के लिए अधिकतम नौ सौ रुपए ले सकेंगे। एंटीजन टेस्ट के लिए दो सौ पचास विभाग तय फीस के सख्ती से पालन कराएगा। राजधानी लखनऊ में कोरोना को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। कोरोना की आशंका के बीच स्वास्थ्य विभाग ने जांच की फीस तय की है। इस खबर पर हमारे संवाददाता विवेक हमसे जुड़ेंगे। विवेक, सख्ती से पालन कराएगा स्वास्थ्य विभाग तय फीस को। अब सबसे बड़ा सवाल खड़ा हो रहा है कि आखिर गरीब कहां जाएंगे?
देखिए मयूरी, राजधानी में कोरोना की जो बढ़ती आशंका है, फिलहाल नए वेरिएंट का अब तक कोई केस की पुष्टि नहीं हुई है, लेकिन कल दो मरीज।
और उत्तर प्रदेश में जो एक्टिव केसेस है कोरोना मरीजों के वो छियालीस हो चुके हैं। तो धीरे धीरे जो है ये मामला जो है वो काफी उत्तर प्रदेश में ही बढ़ रहा है। लेकिन अभी तक लखनऊ में नया वेरिएंट का कोई नए वेरिएंट में किसी मामले की पुष्टि नहीं हुई है।
जी
वहीं इसकी बढ़ती आशंका को देखते हुए स्वास्थ्य विभाग ने एक निर्देश जो है, एक गाइडलाइन जारी कर दी है कि अगर लैब पर जाके आर टी पी सी आर कराते हैं तो सात सौ रुपये से ज्यादा वसूली वसूल नहीं कर सकता है लैब प्रशासन। और जो अगर, अगर जो निजी लैब है वो घर से जाके सैंपल इकट्ठा करते हैं तो फिर उसके लिए नौ सौ रुपये की फीस जो है निर्धारित की गई है। वहीं एंटीजन टेस्ट के लिए दो सौ पचास रुपए और ट्रूनेट जांच की अगर बात करें तो उसकी कीमत बारह सौ पचास रुपए निर्धारित की गई है। वही स्वास्थ्य विभाग जो है इसे सख्ती से पालन कराने का निर्देश भी दे रहा है और बात भी कर रहा है कि सख्ती से पालन कराया जाएगा। जैसा कि पहले के दौर में हम देख चुके हैं कि किस प्रकार से हजार बारह सौ से ऊपर जो है आर टी पी सी आर के नाम पर वसूली की जाती थी। इसके पहले फर्स्ट और सेकंड कॉलेज में तमाम तरह के जो प्राइवेट कॉलेज है कोरोना के नाम पर उन्होंने वसूली का एक धंधा बना लिया था।
जी
तो इन सब के बीच जो है जब ये नया आ, नया वेरिएंट शुरू हो रहा है उसकी आशंका को देखते हुए पहले से ही स्वास्थ्य विभाग ने अपने गाइडलाइन जारी कर दिए हैं, चाहे वो निजी लैब हो चाहे वो सरकारी लैब हो, जहाँ पे सरकारी अस्पतालों के लैब हो, यहाँ पे अब जो है तय फीस से ज्यादा वसूली नहीं की जाएगी। अगर कोई लैब जो है तय फीस से ज्यादा वसूली करता है तो उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। स्वास्थ्य विभाग का यह सख्त आदेश है। मयूरी,
विवेक, ये तो हो गया कि स्वास्थ्य विभाग फीस तय फीस को पालन करवाएगा सख्ती से, लेकिन अब सबसे बड़ा सवाल यही खड़ा हो रहा है कि गरीब आखिर कहाँ जाएंगे, उनके लिए क्या कुछ व्यवस्था की जाएगी?
देखिए मयूरी, जो ये टेस्ट है आर टी पी सी आर का, ये सात सौ रुपए तक रखा गया है और जो एंटीजन टेस्ट है वो ढाई सौ रुपए तक रखा गया है। फिलहाल कुछ लोग ऐसे हमारे अभी देश में मौजूद हैं जो इस खर्च को वहन नहीं कर सकते हैं। ये देखने वाली चीज है कि सरकार इस पर क्या एक्शन लेती है कि जो गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले लोग हैं उनका ख्याल कितना रखा जाता है।
जी
लेकिन अभी फिलहाल स्वास्थ्य विभाग ने यह आदेश जारी कर दिया है कि जो तय फीस है उससे ज्यादा अगर फीस की आप वसूली करेंगे, उससे ज्यादा फीस की आप डिमांड अगर किसी मरीज से करेंगे तो आपके खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी।
जी
और अगर घर पे जाके सैंपल इकट्ठे करने की बात हो तो दो सौ रुपए और ऐड करके उसे नौ सौ रुपए कर दिया गया है। इससे अतिरिक्त चार्ज जो है कोई भी निजी लैब प्रशासन जो है वो घर से सैंपल ले जाने पे नहीं कर सकता है। तमाम तरह की फीसें निर्धारित कर दी है और स्वास्थ्य विभाग ये लगातार कह रहा है कि हम इस फैसले को सख्ती से पालन कराएंगे ताकि आ, मरीजों को जो है उनकी जेब पर भारी डकैती जो है आ, ना पड़ सके, जैसा कि इसके पहले तक पड़ी थी। मयूरी।
जी धन्यवाद विवेक तमाम जानकारियों के लिए। रुकते हैं छोटे से ब्रेक के लिए, बने रहिए prime tv के साथ।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।